पेशे राजेसान की बड़ी खबरें अगर राजेसान में लोगदंतर की पहली सीड़ी गावों की सरकार के गठन को लेकर मतदान किंद्रों पर त्योहार जैसा महोल देखा गया तेज गर्मी भी मतदाताओं के कत्मों को रोक नहीं पाई गाव की सरकार बनाने के लिए लंबे समय से चली आ रही दोड़ धूप का परिणाम आखिरकार देर राद तक आही गया जैपुर जिले की तीन पंचाय सिमितियों की 94 ग्राम पंचायतों में ग्रामीनों का गाव का मुख्या मिल ही गया कोरोना के बीच तीसरे चरण में काव धानियों के मतदाताओं ने प्रत्याशियों की वोटों से जोली भर दी तीसरे चरण में गाव की सरकार के चुनाओ को लेकर मतदाताओं में काफी उत्साह देखने को मिला तो दूसी तरफ अंतिम समय तक प्रत्याश्यों ने अपने पक्षमी वोट को लेकर मत दाताओं के आगे पूरी ताकत जोंक दी राजसान हाई कोट ने नीजी स्कूलों की ओर से ट्यूशन फीस का 70 फीस्दी वसूलने के खिराफ दायर अपील पर सुनुवाई 9 अक्टूबर तक के लिए टाल दी है नयदीश प्रकाश कुप्ता और नयदीश महिंदर गोईल की घंड पीट ने यह आदेश राजे सरकार वे अन्य की ओर से दायर अपील पर दिये बहस के दुरान अपील आर्थी सुनिल समधड़िया की ओर से पक्ष रखा गया सीमा सुरक्ष बर राजसान फ्रंटियर के महा निरिक्षक आयूश मड़ी तिवारी ने 4-6 अक्टूबर तक श्री गंगानगर और बीकानेर से लगती बारत पाक अंतराश्ट्रे सीमा का दोरा किया उन्होंने बीएसेफ अधिकारियों से सीमा की सुरक्ष समंध्य जानकारी ली इसके साथ साथ सभी अधिकारियों अधिनर्स अधिकारियों और जमानों से मुलाकात कर करोना महामारी के बारे में भी जानकारी साजा की गई तिवारी ने श्री गंगानेगरों बेकानेर से लगती अंतर राश्ट्रे सीमा पर सीमा चोकियों का भ्रमन कर सुरक्षा इंतजामों की समिक्षा की पंचायती राश संस्थाओं के चोथे चरण की 897 ग्राम पंचायतों में 10 अक्टूबर को होने वाले चुनावों के लिए राज्य निर्वाचन आयोग ने 16 जिलों के लिए चुनाव परेविक्षकों की सूची जारी कर दी है आयोग के मुखे निर्वाचन अधिकारी श्याम सिंग राजपुरोहित ने बताया कि परेविक्षकों में भारतिय प्रशासनिक सेवा वे राजसान प्रशासनिक सेवा के वरिष्ट अधिकारियों को यह मेहतरपौन जिम्यदारी दी गई है राजसान में निकाय चुनाव को टालने के रिए राज्य सरकार ने सुप्रीम कोर्ट का दर्वाजा खटकटाया है लेकिन सुप्रीम कोर्ट से कांग्रेस को राहत नहीं मिलती है तो बिना संगठनात्मक धांचे के ही कांग्रेस को निकाय और पंचाय समीतियों की चुनाव के लिए मैदान में उधरना होगा यानी एक तरफ जहां बिजेपी इन चुनावों को लेकर युद सर की तैयारी में जूटी है वहीं कांग्रेस पिछले 84 दिनों में अपनी सेना भी तैयार नहीं कर पाई है दरसल अगामी पंचाय समीतियों और निकाय चुनावों को लेकर प्रमुख विपक्षी दल बीजेपी ने तैयारियां शुरू कर दी है लेकिन सतालूड कांग्रेस में इसे लेकर कोई हलचल नहीं है राष्टे स्वय सेवक संग के सर संग चालक डाक्टर मोहन भागवत ने मंगलवार को कहा कि कोलोना वाइरस महामारी के कायन समूची दूनिया एक बार फिर विकास की बारती विचार परंपरा की और लोटी है और उसे बड़ी उमीद से देख रही है उन्होंने कहा कि जैवेखात के बारे में 50 साल पहले विदर्ब के नेडब काका बड़ी अच्छी योजना लेकर केंदर के पास गए लेकिन उस योजना को सिर्फ इसलिए कच्छे में डाल दिया गया है कि वह भारत के दिमाग से निकली थी कोटा शहर के कुन हाड़ी थाना पुलिस ने सोमवार रात गश्ट के दोरान एक कार में जुआ खेलते हुए बूंदी के सदर इलाके में रहने वाले चार सटोरियों को गिरफतार कर लिया कोटा एसपी गोरव यादव ने बताया कि गिरफतार आरोपी मुकेश कुमार गुर्जर, राकेश कुमार गुर्जर, कुंज बिहारी गुर्जर एवं जोधरास गुर्जर है इनसे दाओं पर लगी रकम 4,25,000 रुपे, 13,60 डायरी वे जुआ ही साब की दो डायरियां जब्द की गई है और अब खबरें श्री गंगानेगर हनुमानगर जिले की हनुमानगर जिले की संग्रिया पुलिस थाना शेत्र के धाबा में स्थित PNB बैंक में करेरत करमचारी ने बैंक में 16 लाक रुपे का गवन कर लिया मामला पकड में आने के बाद करमचारी पर मुकदमा दर्च किया गया है पुलिस के नुसार हाल शाखा प्रबंदक आश्यतोस प्रसाद ने संग्रिया पुलिस को रिपोर्ट में बताया कि करमचारी पवन कुमार ने कार्या करने के दुरान बैंक में दस्तावेजों में हेरी-फेरी करके 16 लाख रूपे का गबन कर लिया पुलिस मामले की जांच कर रही है जिले के प्रभारी मंत्री बीडी कला के प्रथम बार हनुमानगड आगमन पर मंगलवार को विधायक चोधरी विनोध कुमार के नेतेतू में विधायक अमित चाचान पुर्व जिलाद्यक्ष सुरेंदर दादरी मात्मा गांदी जीवन दर्शन समीती के सयोजक श्रवन तवर नगर परिश्र सभापती गनेश राज बंसल शब्णम गोदारा सहित समस्त कांग्रेस जन प्रती नीधियों एवं कारेकरताओं ने सूत की डोरी एवं पगडी पहना कर स्वागत किया पुर्व जिला द्यक्ष सुरेंदर दादरी ने बताया कि गैबिनेट मंत्री एवं प्रभारी मंत्री बीडी कल्ला बुद्वान को प्रते दस बजे प्रशासनी कारेकरम के तहट जिला परिशद में भाग लेंगे जिसके पश्चाद दोपहर एक बजे व्यपार संग धरमशाला में कांग्रेस कारेकरताओं का आयोजित धर्ना प्रदर्शन एवं कारेकरताओं की बैटक में भाग लेंगे किसान धान का तोला मजदूर यूनियन द्वारा केंदर सरकार वे राजय सरकार की श्रमिक विरोधी कानून के खिलाफ कार्मिक भूख हरताल पर बैटे हैं इंदरजित पन्नी वाली ने बताया कि केंदरो राजय सरकार द्वरा क्रिशी अध्यादेश लाए हैं उसके विरोध स्वरूप वे समर्थन मूले से नीचे फसल खरीदने के कारण अनाज मंडी क्रिशी उपज मंडी समीती हनुमानगर टाउन के सामनी कार्मिक इंदरजित पन्नी वाला महंगा सिंग सिद्दू रमेश डावला रामजी लाल सुरेंद्र अरोडा जमुना देवी अमचन पर बैठे हैं श्री गंगानगर जिली में पश्चों में खुरपका मुहुपका टिका करण अभियान 12 अक्टूबर से 25 नवम पर तक रास्ट्रे रोग नियंतरन कार्यकरम के अंतरगत FMD टिका करण कार्य किया जाना है जिला श्री गंगानगर में गोवंश 6,36,704 वे 22,212,23 में टिका करण किये जाने का लक्षय है सयूत निदेशक डक्टर हुकमा राम ने बताया कि टिका लगाये जाने वाले पशु के कान में 12 डिजिट का एक टैग लगाया जाना अनिवारे है श्री गंगानगर में जिला जन अभाव अभियोग निराकरन एवं सतरकता समीति की बैटक 8 अक्टूबर को प्राते 11 बजे कलेक्टेट सबा होल में होगी बैटक के जक्षता जिला कलेक्टर महावीर पसाद वर्मा करेंगे बैटक में विबिन 48 प्रकरणों पर सुनवाई की जाएगी श्री गंगानगर में आत्मा योजना अंतरगत मंगलवार को पंचाय समिति घरसाना के गावों का सयुग्त ब्रहमन किया जिसका आयोजन ग्राम पंचायत 22 आरजएडी के राजीव गांदी सेवा केंदर पर किया गया जिसके जक्षता सरपंच स्रीमती सोनू ने की इसमें लगबग 30 किसानों ने भाग लिया श्री गंगानगर में अखिल भारती सफाई मजदूर यूनियन अध्यक्ष उमेश वालमेकी के नित्यत्व में संगटन पदा दिकारियों में करे करताओं ने नगर परिशत आयुकत प्रियंका बुडानिया को ग्यापन सौंप कर नए सफाई ठेके में अस्थाई सफाई करमचारियों के हितार्त नियम शर्तों को शामिल करने की मांगी है श्री गंगानगर जीले के लॉइंस क्लब से इंटरनेशनल जौन तरित्य की प्रथम जौन एडवाइसरी एक होटल में जौन चेरमें जितेंदर ग्रोवर की अध्यक्षता में आउजित की गई तीनों क्लबों लॉइंस क्लब श्री गंगानगर ग्रेटर क्लासिक वे विश्वास के सचिवों ने त्रेमासिक रिपोर्ट प्रस्तूत की वे भविशे में प्रांतिय कायकरम को भी सून योजी तरीके से करने का आश्वासन दिया श्री गंगानिकर में राजस्तान विद्यूत उतुपादन मजदूर का पतिनीधी मंडल जिला देक्ष्राम सुन्दर शर्मा के नितेत्व में उर्जा मंत्री वे जिला प्रभारी मंत्री बीडी कल्ला से सरकीट हाउस में मुलाकात करके अपनी समस्याओं का ग्यापन सोपा श्री गंगानिकर जिला मुख्याले के ब्लॉक एरिया में सित बैंक ओफ पडोदा का एटियम तोडने का प्रयास किया गया गडिमत रही कि अग्याद लुटेरे एटियम को तोडने में काम्याब नहीं हो सके कोतवाली पुलिस थाना प्रबारी गजेंदर सिंग ने बताया कि ब्रांच मैनेजर राजेश कुमार की रिपोर्ट पर अग्याद चोरों पर मुकदमा दर्च किया गया है एटियम में लगे सिसी टीवे कैमरे इसकी फूटेस खंगाल कर अग्याद यूपकों के बारे में पता लगाने का प्रयास किया जा रहा है हनुमानगर में शराब ठेकेदारों ने मंगलवार को जिला आपकारिय दिकारी को अवैज शराब रोकने बाबत ग्यापन सोबा ग्यापन में बताया गया कि ग्राम पंचाय जोड किया वे हनुमानगर जंक्शन में अवैज शराब की काफी ब्रांचे चल रही है अन्य जगय के ठेकेदारों द्वारा अवैद रूप से ब्रांच खोल रखी है फिल हाल इस मॉलिटेन में इतना ही फिर हासिर होंगे और बड़ी खबरों के साथ